तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों अगर आपने पेपर वन झारखंड सहायक आचार्य भर्ती में हिंदी रखा है तो आपको ये बुक पढ़ना है जिसका नाम है क्षितिज भाग टू। ये कक्षा दस में पढ़ाई जाने वाली पाठ्य पुस्तक है और इसके साथ और एक बुक आती है दोस्तों जिसका नाम है कृतिका, उसको भी पढ़ना है, ठीक है। मतलब कक्षा ए कक्षा दस में जो बुक पढ़ाए जाते हैं टेंथ क्लास में, वही आपको वही एक से पाँच के लिए यदि आप अप्लाई किए हैं या सिक्स टू एट के लिए अप्लाई किए हैं और पेपर वन में हिंदी रखे हैं तो आपको पढ़ना है, ठीक है। अगर आपने पेपर टू में हिंदी रखा है, ठीक है, अगर आपने पेपर टू में हिंदी रखा है तो उसके लिए अलग बुक है दोस्तों। उसके लिए क्या है, एक से पाँच के लिए आपको आरोह नाम का बुक पढ़ना पड़ेगा, आरोह नाम का बुक पढ़ना पड़ेगा जो कि आपका ट्वेल्व स्तर का बुक है, ट्वेल्व स्तर का बुक है। और अगर आपने सिक्स टू एट के पेपर टू में हिंदी रखा है तो उसका सिलेबस जेएसएससी की ऑफिशियल साइट पे दिया हुआ है, आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए आप लोगों को पता हो गया कि आपको कौन सा बुक पढ़ना है। आपको क्षितिज और कृतिका बुक पढ़ना है पेपर वन में, ठीक है। यहाँ क्षितिज का मैं सिलेबस दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर क्या क्या आपको पढ़ना है और किस प्रकार के प्रश्न आएंगे वो भी मैं बताऊँगा, इसलिए वीडियो को स्किप नहीं करें, लास्ट तक जरूर देखें। बार बार आपके कमेंट्स आते हैं इसलिए मैं बना दे रहा हूं दोस्तों। एग्जाम बहुत सामने है, आप लोग अंतिम समय में तैयारी कर लीजिए जितना करना है। ये देखिए आपका विषय कर्म है, इसमें काव्य खंड है जिसमें सूरदास जी हैं, फिर आगे देखिए तुलसीदास हैं, फिर देव हैं, जयशंकर प्रसाद है, सूर्य सूर्यकांत त्रिपाठी निराला है, नागार्जुन है, गिरजा कुमार माथुर है, ऋतुराज है, मंगलेश डबराल है, ठीक है। उसके बाद गद्य खंड है जिसमें आपको स्वयं प्रकाश, रामवृक्ष बेनीपुरी, यशपाल, सर्वे सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, मन्नू भंडारी, महावीर प्रसाद द्विवेदी, यतीन्द्र मिश्र, भदंत आनंद कौसल्यायन, इतना ठो पढ़ना है। उसके बाद आपको ये काव्य खंड स्टार्ट होगा जिसमें आपको पूरा पढ़ना है दोस्तों। अब आप लोग पूछिएगा कि इसमें कैसे कैसे प्रश्न आएंगे, तो देखिए पहला जो है आपका काव्य खंड, ये देखिए ये सूरदास जी हैं। तो इसमें आपके एग्जाम में जो प्रश्न पूछे जाएंगे देखिए इस प्रकार पूछे जाएंगे। सूरदास का जन्म किस ईस्वी को हुआ था, तो आपको सही मारना है चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इनका निधन कब हुआ, पंद्रह सौ तिरासी पारसौली में इनका निधन हुआ। एकदम दोस्तों रसगुल्ला QUESTION आएगा, ठीक है। कहने का मतलब है कि बहुत इजी इजी QUESTION आएगा, बस आपको याद रखना है इनका जन्म कब हुआ था, इनका मृत्यु कब हुआ था, कहाँ पर मृत्यु हुआ था, इनका जन्म किस पैलेस पे हुआ था, तो देखिए मथुरा पे हुआ था, है ना। तो यही इसी प्रकार के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आएंगे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो जो गाढ़े कलर में लिखे गए हैं ये सबको आप लोग याद रख लीजिएगा। पूछ देगा कि सूरसागर साहित्य लहरी, सुर सारावली या सुर सागर में सबसे ज़्यादा लोकप्रिय कौन हुआ, ऐसे पूछ देगा क्वेश्चन, है ना। तो आप इसको पढ़े रहोगे तो आप इसका आंसर दोगे, ठीक है। सूरदास जो जितनी भी चीज़ें लिखते थे वो कौन सी भाषा में सूरदास अपनी कविताओं को लिखते थे, तो देखिए ब्रज भाषा। इस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। और आप लोग किताब स्टोर से बुक वुक ले सकते हो, है ना। यहाँ सूरसागर ब्रह्म गीत के चार पद लिए गए हैं। कृष्णा ने मथुरा जाने के बाद स्वयं लौटकर उद्धव के जरिए गोपियों के पास संदेश भेजा था। ब्रह्म एवं योग का उपदेश देकर गोपियों को विरह वेदना को शांत करने का प्रयास किया। गोपियां ज्ञान का मार्ग के बजाय प्रेम का मार्ग पसंद करती थी, इस कारण उन्हें उद्धव का शुष्क संदेश पसंद नहीं आया, ठीक है। तो इस प्रकार आपको पूरा पढ़ लेना है और बहुत ही इजी इजी क्वेश्चन आएंगे, पूरा सिलेबस को पढ़ लीजिएगा। यहाँ पर इतना हार्ड, मतलब कहने का मतलब जो मैट्रिक में ये देखिए ये क्या होता है कि ये चारों पाँच कितना पांच लाइनों को देकर इसके अंदर से भी क्वेश्चन पूछ सकता है, लेकिन इसकी संभावना बहुत कम है दोस्तों, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन बहुत कम पूछे जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर यह भी पूछा जा सकता है बड़भागी का अर्थ क्या है, तो बड़भागी का अर्थ क्या है, भाग्यवान है, इस प्रकार का पूछा जा सकता है, लेकिन इसकी संभावना कम है और आपको क्वालिफाई करने के लिए वो चीज़ मांगा जा रहा है। इसी प्रकार इसको आप लोग पूरा पढ़ लीजिएगा, उसके बाद आप इसका प्रैक्टिस सेट मारिएगा। अब यहाँ पर देखिए, जब आप बुक खरीदते हो तो यहाँ पर इसके सारे अर्थ भी दिए गए हैं। बड़भागी मतलब क्या होता है, अपरस मतलब क्या होता है, तगा मतलब क्या होता है, पुरातन पात मतलब क्या होता है, दागी मतलब क्या होता है। तो आप लोग इस बुक को खरीदो, या आप लोग बाज़ार जाते हो तो यहाँ बाज़ार में बहुत सारे बुक अवेलेबल हैं, प्रैक्टिस सेट भी अवेलेबल हैं इसको लेकर, है ना। अच्छा सा बुक को जाके आप लोग ले सकते हो, 150-60 में आपको मिल जाएगा। या तो आप इस किताब को, एनसीईआरटी का किताब को भी पढ़ के आप पास कर सकते हो, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। और एक चीज़ मैं बता देना चाहता हूँ आप सभी को कि आप लोग हिंदी ग्रामर भी पढ़ें, ठीक है। हिंदी ग्रामर से भी आपके बहुत सारे प्रश्न आएंगे। ऐसा होगा कि हिंदी ग्रामर में आप अच्छा लिखोगे तो आप इसी से ही पास कर जाओगे। हिंदी ग्रामर को भी अच्छा से पढ़ें, जिसमें संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया विशेषण, कारक, वचन, लिंग, इससे रिलेटेड खासकर समास याद रखिएगा, समास से रिलेटेड प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे ही जाएंगे, ठीक है। मेरी बातों को आप समझ गए होंगे, काफ़ी छात्रों का कमेंट्स था इसलिए मैं बता दे रहा हूँ। और एक बार मैं अंतिम में इसको आ, फिर से बता दे रहा हूँ। देखिए, यदि आपने कक्षा एक से पाँच के लिए अप्लाई किया है, पेपर वन में हिंदी रखा है, तो आप इस बुक को पढ़ो, क्षितिज और कृतिका, ठीक है। अब सिक्स टू एट में भी काफ़ी लोग पेपर वन में हिंदी रखे हैं, तो उनको भी सेम यही बुक पढ़ना है, क्षितिज और कृतिका।
ठीक है, अब यहाँ पर मैं और चीज़ बता देना चाहता, कक्षा वन टू फाइव में यदि पेपर टू में, पेपर टू में हिंदी रखा है तो आपको आरोह बुक पढ़ना है, आरोह बुक पढ़ना है पेपर टू में। और अगर सिक्स टू एट में यदि आपने पेपर टू में हिंदी रखा है तो उसका सिलेबस यहाँ पर दिया हुआ है जेएसएससी की ऑफिशियल साइट पे। ठीक है फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आप सभी को समझ में आ गया होगा। और यदि आपने पेपर टू में खोरठा रखा है, पेपर टू में खोरठा रखा है और इजीली पास करना चाहते हो, ज़्यादा नंबर लाना चाहते हो, तो हमारे नंबर पे मैसेज करें, WhatsApp मैसेज करें और ख़रीद लें दोस्तों। इजीली आप मार्क्स ला लोगे, बहुत सारा मार्क्स आप प्राप्त कर सकते हो यदि अच्छा से पढ़ो तो। धन्यवाद फ्रेंड्स।